गौतम बुद्र जने सिधार्द गौतम के नाम से भी जाना जाता है इनका जन्म पांसो तिरेसे डिसापुल नेपाल की लूमनी नामकस्तान पर हुआ उनका एक माना अध्यात्मिन नेता बनना जो है तै था लेकिन उनका रास्ता हमेशा सपष्ट नहीं था सिधार्द का जन्म एक राजकुमार के रूप में एक जिलासिता पूर्ण जीवन में हुआ उसके अपास वे सब कुछ था जो वे कभी चाहता था लेकिन अंदर ही अंदर उसे अपने चारों और की दुनिया के प्रती खालीपन असंतोश की भावन महसूस होती थी एक दिल सिधार्द ने अपना महल छोड़ने और बारी दुनिया का पता लगाने का फैसन किया उन्हें पहली वार कश्ट गरीवी और बिमारी का सामना करना पड़ा इस अनुभव ने उन पर गहरा प्रभाव डाला और उन्हें आत्म ज्यान की खोज़की और प्रेरित किया वर्षो की गहम द्यान और आत्व चिंतन के बाद सिधार्द को प्रसिद बोध विर्ख्ष के नीचे ज्यान प्राप्थ हुआ वह जागरत गोतम बुद वन गए गोतम बुद ने अपना शेष जीवन यात्रा करने और जीवन के सभी शेत्रों के लोगों को अपना दर्शन सिखाने में विताया उन्होंने करुणा, सचेतना और क्वेडा की वास्तविक प्रकृती को समझने के महत पर जोड़ दिया